तो दोस्तो अभी हम जानेंगे गुरूप मेनेजमेंट फीचर के बार में गुरूप मेनेजमेंट में जाने के बाद आपको इस प्रकार्ट से इफरेंट डिटेज मिलेंगे और आपको यहां पर गुरूप यह WhatsApp डूखे क lush चो ब्रूब कैसे बनाने है ett恕 क्रेट नुफ्सके म Uh कि गूंजोन के उसम्सटों कोंटेक्स रेक्टर को क्रेट नीजुरुप है वट्सके इस में क्या है उब यह प्टर पनते क्षेक्टर के मैं आपको वट्षब के जो गुरूप से उन में जो unknown context है उन unknown context को हम extract करके without mobile में save किये बिना हम उनका उनके सभी के numbers निकालेंगे इस प्रकार से आपको start करना है फिर आपको group चूज़ करना है यह automatically सारे numbers निकाल लेगा सारे numbers निकालने के बाद यहाँ पर आपको सारे numbers उद्दजग लभी के group के नाम से सभी 176 unknown numbers का group हमने निकाल लिया है इस प्रकार आप किसी भी whatsapp group में से unknown context आप निकाल सकते हो और उनको हमारे whatsapp bulk center के through bulk message individual बेच सकते हो फिर उसके बाद है create new group create new group में आपको पहले उसमें नाम देना है नाम देने के बाद आपको यहाँ पर प्लस के उपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अलग-अलग options आएंगे type your number select from contact select all phone group contacts call log इसमें आगर आपके बास access sheet है तो access sheet में में से आपके mobile number के जो भी column है वहाँ से mobile number का column copy करके यहाँ पर डिरेक्ली पेस्ट कर सकते हो फिर उसके बाद select from contact आप contact में से आपके जो भी context है selected context उनको आप select करके message बहे सकते हो for example business contact friend contact family contact ऐसे करके और यह जब आप यह लोडिंग होता रहेगा जितना आपके context जादा है उसके उसके लिए उतना time लगेगा तो यह जो left corner में select all जो है वह भी find blue है जब तक यह dark blue नहीं हो जाता तब तक आपको wait करना है अभी select all blue हो चुका है तो फिर उसके बाद आप अलग-अलग numbers select कर सकते हो और उनका group बना सकते हो इस प्रकार अगेन अगर आपको select all phone book context के उपर click करने के बाद आपके phone book में जितने भी context है उनसा भी context का group बन जाएगा और उसमें के बाद आपको split को option आएगा उसमें 275-275 context में groups बनेंगे split होके अगर आप assessment हो या फिर आप calling टेली कॉलर हो तो आपको ये कॉल लोग का दो पानाने का फीचर बहुत काम आने वाला है तो गेस में आपको आपने जितने भी दिन में कॉल किये हैं उनसा भी calls को unknown numbers को आप select कर सकते हो और उनको उनका group बनाके उनका follow के लिए follow के लिए group बनाके उनको follow message बेज सकते हो इससे क्या होगा कि आपको सारी की सारी day by day जनकाई यहाँ पर यहाँ पर आप क्लिक करने के बाद for example यह group है इसके उपर right corner में आप देख सकते हो कि CSV यह जो आपने numbers निकाल है या फिर इनकी जो लिस्ट बनाए यह आपने वह आप विशेप या CSV format में आप save करके रख सकते हो अगर आपको आधिक जान करें चाहिए तो राइट करने और में यह वीडियो का लोग है उसके उपर ख्लिक करने के बाद यही वीडियो आपको दिखाए देगी अगर आपको कोई doubts है तो आप इस वीडियो से प्ले करके देख सकत करे दो दूए है दो एक दो अगर दोएगो है उंदार